आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए बीएससी बीकॉम के फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के जो भी छात्र हैं जिनका subject food nutrition and hygiene है, यानी कि ये अनिवार्य प्रश्न पत्र को करिकुलर सब्जेक्ट होता है, जिसकी परीक्षा सभी छात्रों को देनी ही देनी होती है, चाहे आप बीए के हो, चाहे बीएससी के हो, चाहे बीकॉम के हो, अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के हैं तो ठीक है। और ये इसको हिंदी में खाद्य पोषण एवं स्वच्छता बोलते हैं, आप लोग देख लीजिए। जब आप पेपर देने जाएंगे ना, जब आपको question paper मिलेगा ना food nutrition and hygiene का, तो पहला पेपर ऐसा ही रहेगा, सेम ऐसे ही जानकारी वहाँ पर पूरी की पूरी लिखी रहेंगी। यहाँ पर आपको अपना O M R sheet fill करना होगा और रोल नंबर यहाँ पर फिल करना होगा, और जो आपको उत्तर जहाँ पर ओ एम आर सीट मिलेगी, बुकलेट कोड यहाँ पर आपको लिखना होगा। तो ये सारी जानकारी आपको वहाँ पर लिखनी पड़ेगी, ठीक ऐसा ही होगा। अब आते हैं हम question answer पे। भैया पहला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कारक आहार नियोजन को प्रभावित करना करता है, यानी कि इम्पैक्ट डालता है। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, जो आपको सही लगेगा उसको आपको टिक करना होगा, जो मतलब सही होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन को अच्छे से समझ लेना, फिर ही उत्तर उसका उत्तर देना है, ठीक है। तो इनमें से जो आहार नियोजन को प्रभावित करता है वो भैया व्यवसाय भी करता है, उम्र भी करती है, शारीरिक अवस्था भी करती है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगला प्रश्न है कि जल शरीर के तापक्रम को क्या करता है। जो दल हो, जल होता है, पानी, वो शरीर के तापमान को, तापक्रम को क्या करता है। तो सिंपल सा इसका उत्तर भैया वो नियंत्रित करता है, मतलब कंट्रोल करता है एक तरीके से, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि किस आहार को संपूर्ण आहार कहा जा सकता है, ठीक है। तो किस आहार को संपूर्ण कह सकते हैं, संपूर्ण आहार, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दूध को कह सकते हैं, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए भी बता दें, जो आपका ये food nutrition and hygiene है, ठीक है, ये जो सिलेबस है पूरा का पूरा वो चार यूनिट में डिवाइड है, ठीक है। चार यूनिट से जुड़े क्वेश्चन इसमें आते हैं आपकी परीक्षा में, ठीक है, ठीक है। तो हमने इससे पहले जो हमने वीडियो बनाई है उन सभी की अलग-अलग मैंने वीडियो बनाई, जैसे कि फर्स्ट यूनिट से जुड़े जितने भी क्वेश्चन आ सकते हैं उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बनाई। उसके बाद हम दूसरे दिन हमने सेकेंड यूनिट से जुड़े जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकते हैं उसको मैंने बनाई। फिर हमने दो दिन के बाद फिर थर्ड यूनिट से जुड़े जो भी क्वेश्चन आ सकते थे उसकी वीडियो बनाई। फिर अगले दिन हमने फोर्थ यूनिट से जुड़े क्वेश्चन बताए, ब-, बताए आप सभी को। लेकिन आज की इस वीडियो में इन सभी one two three four unit जो हैं इन सभी पे जुड़े सारे के सारे क्वेश्चन जो हमने अलग-अलग पीडीएफ में बनाई है, अलग-अलग वीडियो बनाई है, उनका सभी मैंने एक में कर लिया ताकि सिर्फ आपको एक वीडियो को देखना पड़े, बाकी आप चाहे देखें तो चाहे ना देखें, ठीक है। तो इन तीनों को हमने समाहित किया है, तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो एंड तक बने रहिएगा। हो सकता है आपको पिछले वाले क्वेश्चन इसमें देखने को मिले, लेकिन इसमें मैंने एक में कर दिया, ठीक है। तो यह महासंग्राम हमारी वीडियो है, ओके। अगला प्रश्न कह रहा है कि कुपोषण के कारण होने वाला रोग कौन सा है, ठीक है। तो कुपोषण जब हो जाता है तो उस आपको जो रोग होता है वहाँ पर, ठीक है, याद रखेंगे वो होता है, ठीक है, ठीक है, क्वासी ओरकर व मेरम, ठीक है, मेरास्मस एक रोग होता है, ये हो जाता है कुपोषण की, ठीक है, ए, कारण होने वाला रोग, ठीक है। कुपोषण के बारे में मैंने आपको अच्छे समझा रखा है, अगर हमारी वीडियो आपने नहीं देखी तो आप देख भी सकते हैं, पिछली वाली उसमें अच्छे समझाया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि दालों में सबसे अधिक क्या पाया जाता है या फिर क्या मिलता है, आप सभी अच्छे से जानते हैं, कमेंट सेक्शन में आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा सी, दालों में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। भोजन में ऊर्जा का, ठीक है, साधन क्या है, इन ऑप्शनों में से भोजन में ऊर्जा एनर्जी का साधन कौन सा है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट में आप लोग जैसे रोटी, चावल, दाल ये सब खाते हैं, ठीक है, इन सभी को मिक्स किया जाए तो इसमें जो सबसे ज़्यादा क्या मिलता है वो कार्बोहाइड्रेट मिलता है। तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो ऊर्जा का साधन होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुकूल होता है तो वह स्थिति क्या कहलाती है, ठीक है। पोषण जब शरीर के आवश्यकता के अनुकूल होता है तो उस कंडीशन को हम कहेंगे, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न, उसको कहेंगे हम लोग सुपोषण कहेंगे, ठीक है, सुपोषण। कुपोषण, सुपोषण और पोषण ये सभी मुख्य क्वेश्चन है जिनसे जुड़े क्वेश्चन फंसेंगे ही फंसेंगे, ध्यान रखेंगे। पौष्टिक तत्व क्या होते हैं, तो पौष्टिक तत्व के बारे में आपको अच्छे से बता ब, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं, आप लोग जानते भी हैं, ठीक है। पौष्टिक तत्व मतलब जिसमें कुछ आपको मिल रहा हो, ठीक है, आपके शरीर के लिए, ठीक है, वो चीज़ें मिल रही हैं जिनकी ज़रूरत हो आपके शरीर में, ठीक है। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एवं वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, ठीक है, ये सभी पौष्टिक तत्व, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा द उपयुक्त में से सभी, ओके। अगला प्रश्न है कि आहार विज्ञान किसे कहते हैं, तो आहार विज्ञान किसे कहते हैं, इन ऑप्शनों में से कौन सा सही उत्तर होगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, आहार विज्ञान हम कहते हैं, ठीक है, पाथ्यापथ्य को, ठीक है, सही उत्तर सी होगा। अगला है कि 18वीं शताब्दी के अंत में किस वैज्ञानिक ने पोषण को एक विज्ञान के रूप में लोगों के सामने रखा, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भी है, परीक्षा में आने की उम्मीद है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी हो जाएगा, ठीक है, लेवोइजर, ठीक है, लेवोइजियर, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि शरीर में पोषक तत्वों के कार्य क्या होते हैं, यानी कि शरीर में जो पोषक तत्व आप लोग जो खाते हैं, ठीक है, प्रोटीन हो गया, ठीक, कार्बोहाइड्रेट हो गया, वसा हो गए, इन सभी का कार्य क्या होता है, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, इन सभी का कार्य होता है ऊर्जा को प्रदान करना होता है, ठीक है। शरीर की जो क्रियाएं होती हैं उनको नियंत्रित करता है कि कहीं ज़्यादा ना हो जाए, कम ना हो जाए हिसाब से, ठीक है। उसके बाद शरीर की वृद्धि में सहायता करते हैं कि आपकी उम्र हो या फिर एज हो या फिर आपके शरीर में किसी बॉडी मतलब किसी भी पार्ट का, किसी भी अंग का विकास हो, ठीक है, ये शरीर की कुल मिला के विकास में सहायता करता है, ठीक है, शरीर में पोषक तत्व। अब अगला प्रश्न है कि भैया सुपोषण की पहचान बताइए, तो सुपोषण की पहचान सिंपल सा उत्तर लिखेंगे, महत्वपूर्ण है लेकिन ध्यान रखेंगे, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। सुपोषण की पहचान है सुविकसित शरीर, पूर्ण विकसित एवं ठोस मांसपेशियां, शरीर का लम, भार लंबाई एवं आयु के अनुसार, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है, उपयुक्त में से सभी, ठीक है, क्योंकि सुपोषण की यह पहचान है कि एक आप एक आप तंदुरुस्त इंसान रहे, ठीक है, वही होता है सुपोषण। अगला प्रश्न है कि कुपोषित शरीर की पहचान क्या होती है? कुपोषित जो शरीर होता है उसमें आपको जानकारी होनी चाहिए। कुपोषित में आंखें धसी होती हैं, बाहर मतलब कि जो पेट होता है वो बाहर निकला होता है, चेहरा मुरझाया हुआ होता है, यानी कुल मिला के वीकनेस और अनफिट मैन, जिसको बोलते हैं कि फिट नहीं अनफिट हैं आप, ठीक है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं कुपोषित शरीर। अगला कि कुपोषण के कारण बताइए, तो कुपोषण के कारण बहुत सारे हैं, ध्यान से सुन लीजिए, ध्यान से सुनेंगे। सही उत्तर इसका पहले जान लीजिए, सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर। अब डी क्यों होगा? क्योंकि भैया कुपोषण, क्योंकि हर चीज़ में भैया मिलावट होती है, ये बहुत बड़ा कारण है। दूसरा है असमानता एवं अशिक्षा, यानी कि आपको जानकारी नहीं तब भी वो आप खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं। जैसे लोग प्रोग्राम शादी ब्याह होता तो आप लोग देखते नहीं कि पनीर पे जोड़ मार देते हैं और उसको मीठा यानी कि रसगुल्ले ज़्यादा खाते हैं और सुबह वो भगते हैं, ये भी तो ध्यान रखना। तो कोई चीज़ होती है लिमिटेड होती है वहाँ पर, मतलब आपको जानकारी नहीं है, ठीक है, और आप खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, खाद्य पदार्थ का अभाव, ये सब आपके कुपोषण के कारण, इसलिए सही उत्तर उपयुक्त में सभी हो जाएगा। दोषपूर्ण भोजन का प्रकार कौन सा है? तो दोषपूर्ण भोजन का जो प्रकार है वो है उपयुक्त में से सभी, क्योंकि भैया बिना समय के आप लोग खाना खाएंगे, अनियमित भोजन खाएंगे, ठीक है, गरिष्ठ भोजन खाएंगे, यानी कि जिसको बोलते हैं कि आप लोग क्या बोलते हैं, समझते हैं आप लोग, जंक फूड, ठीक है, यानी कि जो आप लोग देखते हैं बर्गर है, चाउमीन है, ठीक है, चाट है, मोमोस है, इस तरह के बहुत सारे जो मैदे से बनी होती है, जैसे कि मैगी लोग खाते हैं, सब ये सब क्या है, ये दोषपूर्ण भोजन के प्रकार हैं, ठीक है, और इसका सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अनुचित परिस्थिति का प्रकार है, अनुचित परिस्थिति का प्रकार कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो ये भैया सभी प्रकार हैं, अत्यधिक कार्यभार करना, अस्वस्थ वातावरण में रहना, नींद में कमी करना, ठीक है, ये सब है अनुचित परिस्थिति के कारण, ध्यान रखेंगे। मनुष्य का आहार निर्धारित होता है खाद्य उत्पादन द्वारा या फिर खाद्य उत्पादन द्वारा या फिर समाज द्वारा, फिर प्रकृति द्वारा। तो मनुष्य का जो आहार निर्धारित होता है भैया समाज में भी खाता है और प्रकृति के द्वारा भी जो मिलती है चीज़ें उसको भी खाता है, यानी कि जो, ठीक है, और खाद्य उत्पादन द्वारा, ठीक है। तो इन सभी ये मनुष्य के आहार निर्धारित होते हैं इन सभी से, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा कौन सा, कमेंट सेक्शन में बताइए, डी नंबर। ओके, अगला क्वेश्चन है कि संतुलित आहार ग्रहण करने से, ठीक है, क्या होता है? तो आहार संतुलित, एक आप परफेक्ट खाना खाएंगे, एक परफेक्ट भोजन करेंगे तो आपको आपकी प्रतिरोधक जो क्षमता होगी उसमें विकास होगा, बढ़ेगी, ठीक है, आवश्यक आपको एनर्जी मिलेगी, ऊर्जा मिलेगी, भूख शांत हो जाती है। ये नहीं कि आप लोग मतलब कि क्या होता है ना, लोग कम खाते हैं फिर खाते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं तो उनको भूख लगती है। अगर आप एक नियमित समय पे और नियमित भोजन करेंगे तो आपको, ठीक है, बहुत ज़्यादा फायदा होगा उससे, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, आपको मान लीजिए बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिन्होंने फ्रीज नहीं खरीदी, क्वेश्चन बैंक नहीं खरीदी, या फिर उन्होंने तैयारी नहीं की है, वो परीक्षा देने जा रहे हैं food nutrition and hygiene की, ठीक है, तो उनके लिए मैं एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक्स और टिप्स बताने वाला हूँ। वीडियो में आप लोग बने रहिएगा। एक टिप्स और ट्रिक्स बताने वाला हूँ जो कि आप उसको अगर हम मेरे, मेरे द्वारा बताए गए और अगर टिप्स और ट्रिक्स फॉलो कर लेते हैं तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। आप कम पढ़ाई करके भी या फिर, ठीक है, विदाउट अपने एग्जाम की प्रिपरेशन किए बिना भी आप एग्जाम में नंबर ला सकते हैं, पासिंग नंबर तो ला सकते हैं कम से कम, इसकी तो मैं गारंटी ले रहा हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, हम आपको भी बताएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आहार से आयोजन का चरण, ठीक है, तो आहार से आयोजन का चरण ये इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इसको इग्नोर ही कर दे रहे हैं। अगला प्रश्न है कि आहार नियोजन का उद्देश्य क्या होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे, ठीक है। आहार आयोजन का जो उद्देश्य होता है, ध्यान रखेंगे, वो होता है भैया कि जैसे कि परिवार को पौष्टिक एवं संतुलित आहार प्रदान करना और ठीक है मितव्ययता तथा साधनों का सदुपयोग, मतलब सही उपयोग, ठीक है, ये दो होते हैं आहार आयोजन के उद्देश्य, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस अवस्था में स्त्रियों के, अ, संतुलित आहार में वृद्धि की अनिवार्य माना जाता है? तो भैया जब वो मान लीजिए जब उनको मतलब गर्भावस्था में रहती हैं, ठीक है, तो उनको ज़्यादा आहार या फिर संतुलित आहार की ज़रूरत होती है, तो इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भोजन के कार्यों का वर्गीकरण किसके अंतर्गत आता है, ठीक है, तो ध्यान से सुन लीजिए, भोजन के कार्यों का जो वर्गीकरण आता है वो आता है भैया भोजन के सामाजिक कार्यों के भी, भोजन के मनोवैज्ञानिक कार्य के बीच, भोजन के शरीर क्रियात्मक कार्य के बीच, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कौन सा आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला तत्व नहीं है? तो ध्यान से सुन लीजिए, इनमें से जो है वो आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला जो तत्व एक नहीं है, बाकी सब हैं, वो है अध्ययन, ठीक है, अध्ययन नहीं है, बाकी लिंग, आयु और रुचि, ठीक है, ये सब आपके आहार आयोजन को प्रभावित करने वाले तत्व हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ओके। अब मैं आपको बता दूं जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि आपका ये ऑब्जेक्टिव पेपर होगा co-curricular का, तो इसमें भाई क्वेश्चन गारंटी नहीं ली जा सकती कि कौन सा क्वेश्चन आएगा कौन सा नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन सब्जेक्टिव वाले में हम गारंटी लेते हैं और उसमें क्वेश्चन वो फंस-, फंसते भी हैं, क्योंकि सब्जेक्टिव में भैया जो क्वेश्चन होते हैं कई बार रिपीटेड होते हैं और वही क्वेश्चन होते हैं, उन्हीं को उम्मीद होती है आने की। और ऑब्जेक्टिव में भैया क्वेश्चन हमेशा बदले, बदलते रहते हैं और कभी कई कई बार होता है कि, ए, कॉलेज वाले जो पेपर बनाते हैं वो अपने अनुसार भी क्वेश्चन डाल देते हैं इधर से उधर से भी, तो उसमें कोई फिक्स नहीं होता कि कौन से आएंगे, लेकिन संभावना कुछ होती है कि हाँ हाँ इस प्रकार के आएंगे, वही मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि इसमें भैया हम गारंटी नहीं लेंगे, सिर्फ हम आपको अपना बेस्ट देने का प्रयास करेंगे, ठीक है।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संतुलित आहार में प्रयोग किया जाता है, तो संतुलित आहार में क्या प्रयोग किया जाता है? तो चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए अगर आपको मालूम है तो। आहार, संतुलित आहार में जो प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है, ठीक है, क्या? समूहों का, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि आहार नियोजन करते समय निम्न में से किस बात का ध्यान रखना चाहिए, यानी कि जब आप लोग आहार का नियोजन करते हैं तो उस समय आपको सबसे पहले तो आपको उपलब्ध साधनों का अधिक से अधिक सदुपयोग, बजट के अनुसार व्यय तथा व्यय संबंधी मितव्ययता, परिवार के सदस्यों के आहार संबंधी पसंद नापसंद की चीज़ें को, इन सभी का आप लोगों को ध्यान रखना होगा, तभी एक आहार नियोजन का पूरा परफेक्ट कॉम्बो यानी कि पूरा पैक बन पाएगा, ठीक है। ठीक है, तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि भैया किसको कौन सा पसंद है कौन सा नहीं, तभी आप आहार आयोजन करते समय इन सभी बातों का ध्यान रखना है, किसका रुचि क्या है, कोई कौन क्या खाना चाह रहा है, ठीक है, और कितनी मात्रा में आपके पास वो सुविधा उपलब्ध है, ठीक है, खाना मतलब कि जो भी मटेरियल है, ठीक है, वो उपलब्ध है या नहीं है, तो इन सभी का ध्यान रखना पड़ता है। बाकी आहार तालिका में वर्णित किया गया है, क्या वर्णित किया गया है, तो आहार तालिका में चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में क्या वर्णित किया गया है। तो उसमें वर्णित किया गया है कि भैया आहार में कौन कौन से व्यंजन या भोज्य पदार्थ को शामिल किया जाएगा। आहार तालिका का मतलब आप लोग को मैं कई बार बता चुका हूँ, जो आपने प्राइमरी स्कूल, सरकारी स्कूल गाँव में देखे होंगे, तो उसमें इस तरह जब स्कूल के मतलब कि जब आप जाएंगे बारहमदे में किसी भी प्राइमरी स्कूल में, उसमें इस तरह टेबल बनी रहती है और उसमें यहाँ पर डे लिखा रहता है, जैसे कि सोमवार को दाल चावल बनेगा, मंगलवार को सब्जी रोटी बनेगी, बुधवार को तहरी बनेगी, ठीक है, बृहस्पतिवार को सब्जी रोटी बनेगी, फिर शुक्रवार को आपका दाल चावल बनेगा। इसी तरह मतलब कि डे वाइज डे मतलब दिन लिखा रहता है और दिन के सामने कौन से दिन कौन सा भोजन बनेगा, ठीक है, स्कूलों में वो लिखा रहता है, ठीक है। तो सेम वही वाला ये प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसी तरह आप अपने घर में भी बना सकते हैं टेबल कि भैया इस दिन ये बनना चाहिए, इस दिन ये बनना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुरक्षात्मक पौष्टिक तत्व माना जाता है, तो सुरक्षात्मक जो पौष्टिक तत्व माना जाता है इन ऑप्शनों में से वो कौन सा, अगर आपको मालूम है तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताया करिए, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा भैया कौन सा, चलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी, ठीक है, एक खनिज एवं विटामिन। अगला संतुलित आहार होना चाहिए, तो संतुलित जो आहार होना चाहिए वो अपेक्षित ऊर्जा देने में समर्थ होना चाहिए, आर्थिक स्थिति के अनुरूप होना चाहिए, विभिन्न पौष्टिक तत्वों का उचित अनुपात में होना, ये सभी एक संतुलित आहार में होना चाहिए। इसलिए सही उत्तर इसका होगा उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, ठीक है। अगला है कि संतुलित आहार को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है, तो संतुलित आहार को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, ठीक है, वो भैया लिंग भी है, स्वा-, आपका स्वास्थ्य भी है और आयु भी यानी कि उम्र भी है, और इसलिए सही उत्तर इसका उपयुक्त में से सभी होगा।
अगला कि संतुलित आहार की विशेषता क्या है? तो संतुलित आहार की विशेषता ध्यान रखेंगे। संतुलित आहार की विशेषता होती है कि भैया कैलोरी, प्रोटीन, खनिज, लवण तथा विटामिन, ये भी विशेषता है। हरे पत्तेदार सब्जियों तथा कच्चे फल, कच्चा टमाटर, सलाद, नींबू, चुकंदर तथा गाजर, ये सभी होते हैं संतुलित आहार की विशेषता, ये सभी होते हैं, इसलिए सही उत्तर इसका डी हो जाएगा। अगला है कि डेली फ़ूड गाइड में कितने समूह हैं? तो डेली फ़ूड गाइड में जो समूहों की संख्या है वो है सात, याद रखेंगे, सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। अगला कि मांस, मछली, अंडे तथा दालों में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी चीज़ पाई जाती है? सभी चीज़ों में सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है, याद रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला कि दूध में सबसे अधिक कौन सा पौष्टिक तत्व पाया जाता है? तो आप सभी को मालूम है कि प्रो सॉरी कैल्शियम पाई जाती है। कैल्शियम में अगर आप ये कैल्शियम ना आपके दांतों के लिए और आपके दो हड्डियाँ होती हैं उनके लिए स्ट्रॉन्ग यानी कि मजबूती का कार्य करता है, तो दूध में सर्वाधिक जो माना मतलब कि मिलता है आपको कैल्शियम मिलता है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि अनाजों में कौन सा सर्वाधिक पौष्टिक तत्व मिलता है? जो आप लोग दाल चावल रोटी सब खाते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा क्या मिलता है? कमेंट सेक्शन में बताइए। इसमें सब में जो मिलता है कार्बोज मिलता है, ठीक है। अगला है कि वसायुक्त भोज्य पदार्थ किसके उत्तम साधन है? तो ध्यान रखेंगे वसायुक्त जो भोज्य पदार्थ हैं वो, ठीक है, उष्मा के उत्तम साधन है, याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि नींबू, आंवला, टमाटर, अमरूद में कौन सा पौष्टिक तत्व सर्वाधिक पाया जाता है? तो आपको जानकारी होनी चाहिए, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉपुलर क्वेश्चन है। वैसे भी आपको जानना चाहिए, क्वेश्चन आए ना आए वो तो अलग की बात है, वैसे भी आपको कॉमन सेंस है, जानना चाहिए। विटामिन सी, ठीक है। आलू, अरबी तथा शकरकंद, ठीक है, शकरकंद में कौन सा पौष्टिक तत्व अधिक मात्रा में पाया जाता है? तो ध्यान रखेंगे, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खनिज लवण ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि गुड़ तथा शक्कर को किस वर्ग में रखा गया है, ठीक है। तो गुड़ और शक्कर को जो जिस वर्ग में रखा गया वो पंचम वर्ग में, ध्यान रखेंगे। अगला है कि गेहूँ के भ्रूण पोष में अधिकांश मात्रा में क्या पाया जाता है, ठीक है, तो बहुत महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्टार्च पाया जाता है, ठीक है। अगला कि धान के कुट जाने से कौन सा पौष्टिक तत्व नष्ट हो जाता है? जब आप लोग धान से चावल निकलवाते हैं एक मशीन में जाके, तो वहाँ पे कौन सा तत्व जो है नष्ट हो जाता है? तो ध्यान रखेंगे उसका नाम है थायमिन, ठीक है, निकोटिनिक एसिड, ये निकल जाता है। अगला कि गेहूं में कौन सा अमीनो एसिड का अभाव होता है? तो गेहूं में जिस अमीनो ठीक है एसिड का अभाव होता है वो है लाइसिन, याद रखेंगे, डी नंबर सही उत्तर। अगला कि गेहूं में कितने प्रोटीन होती है? तो ध्यान रखेंगे इन ऑप्शनों में से गेहूं में जो प्रोटीन की संख्या है या फिर प्रतिशत है इन ऑप्शनों में से वो है नाइन से ट्वेल्व, यानी कि नौ से बारह, याद रखेंगे, सही उत्तर बी नंबर हो जाएगा। गेहूं में प्रोटीन, ठीक है, गेहूं में कितनी प्रोटीन होती है, इन ऑप्शनों की बात हो रही तो ऑप्शन के हिसाब से आप हम उत्तर दे रहे हैं, ठीक है। बाजरे में कितनी मात्रा में वसा पाई जाती है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा पाँच से छः, ठीक है, प्रतिशत। अगला है कि दालों में कौन सा अमीनो एसिड नहीं होता है, ठीक है, तो दालों में जो इन, इन ऑप्शनों में से जो अमीनो एसिड नहीं होता है वो है मे, ठीक है, मेथियोनिन, ठीक है, मी, मेथियोनिन।
दालों में कौन सा विटामिन नहीं होता है? तो दालों में जो कौन सा विटामिन नहीं होता है, ठीक है, विटामिन नहीं होता है एक बात हो रही, वो होता है बी नंबर, ठीक है, विटामिन सी नहीं होता है। अगला है कि सोयाबीन में कितने प्रोटीन पाई जाती है? तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। सोयाबीन में जो प्रोटीन प्रतिशत पाया जाता है वो है भैया पैंतीस से पैंतालीस, ठीक है, पैंतीस से पैंतालीस प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है सोयाबीन में, ठीक है, जो आप लोग सोयाबीन आलू के साथ खाते हैं वही वाला। सोयाबीन में वसा की मात्रा कितनी होती है? तो ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी आप सभी के एग्जाम के लिए कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अगर आप लोगों को इसका उत्तर मालूम है, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, सत्रह से बाईस। अगला है कि सोयाबीन में कार्बोज की कितनी मात्रा पाई जाती है? तो पाई जाती है बीस प्रतिशत। शर्करा युक्त सब्जियों के वर्ग में कौन सी सब्जी नहीं आती है? ठीक है, तो जो नहीं आती है वो है भैया परवल, ठीक है, परवल आपने खाया होगा ना, आलू परवल, वही। अगला प्रश्न है कि साधारण तौर पर लोग कितने ग्राम शर्करा युक्त सब्जी का प्रतिदिन उपयोग करते हैं? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, 200 ग्राम। अगला है कि आम बेर खुबानी किस वर्ग के फल हैं? तो आम बेर जो है ये, ठीक है, बीज युक्त फल है क्योंकि इसमें बीज पाया जाता है, आप लोग जानते भी हैं, ठीक है। अंगूर, ठीक है, शरीफा, स्ट्रॉबेरी किस वर्ग के फल हैं? तो ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, पुंज फल है। फलों में कितने प्रतिशत भाग अभोज्य होता है? ठीक है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, उनतालीस प्रतिशत। जो छिकला उकला आप लोग निकाल देते हैं उसकी बात हो रहा है, ठीक है। अगला है कि केला में कार्बोज की कितनी मात्रा होती है? तो केला में जो कार्बोज की मात्रा होती है वो तेईस प्रतिशत होती है इन ऑप्शनों में से। सेब में कितने कितने प्रतिशत प्रोटीन होती है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो इन ऑप्शनों में से सेब में जो प्रोटीन ठीक है पाई जाती है वो पाई जाती है तीन प्रतिशत इन ऑप्शनों में से, ठीक है। अगला प्रश्न है कि दालों तथा बीजों में कितनी प्रोटीन पाई जाती है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अट्ठारह से अट्ठाईस प्रतिशत। सौ ग्राम तिलों में कितना लोह लवण होता है? ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, टेन पॉइंट फाइव ग्राम, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हंड्रेड ग्राम मूंगफली में कितनी प्रोटीन होती है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, छब्बीस, ठीक है, छब्बीस दशमलव सात प्रति, ठीक है, सात ग्राम, ओके। मूंगफली, ठीक है, सौ ग्राम मूंगफली में थायमिन की मात्रा कितनी होती है? तो सही उत्तर इसका ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, जीरो पॉइंट नाइनटी, ठीक है, मिलीग्राम। अगला प्रश्न है कि सौ ग्राम मूंगफली में वसा कितनी पाई जाती है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कौन सा सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर। अगला कि सौ ग्राम मूंगफली में दूध से दही में प्रोटीन की कितनी मात्रा होती है? सौ ग्राम मूंगफली के दूध से दही में कितनी, ठीक है, दही में प्रोटीन कितनी मात्रा में होती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सही से समझ लीजिएगा फिर उत्तर दीजिएगा, ठीक है। जो भी प्रश्न पढ़ेंगे उसका पहले क्वेश्चन समझ लेंगे तभी उत्तर देंगे। सही उत्तर हो जाएगा तीस नंबर, तीस ग्राम, ठीक है, तीस ग्राम सी नंबर। लाल मिर्च में कितनी वसा पाई जाती है? तो लाल मिर्च में जो वसा पाई जाती है इन ऑप्शनों में से वो बारह प्रतिशत। नमक में कितनी मात्रा में सोडियम क्लोराइड होता है इन ऑप्शनों में से? तो नमक में ठीक है, सोडियम क्लोराइड की जो प्रतिशत होता है वो होता है सत्तानबे से निन्यानबे, डी नंबर सही उत्तर होगा। भोजन का कार्य कौन सा नहीं है इन ऑप्शन में से, तो भोजन का जो कार्य नहीं है वो मानसिक कार्य, बाकी सभी कार्य होते हैं भोजन के, ठीक है। अगला शरीर में, ठीक है, शारीरिक कार्य क्या है, ठीक है, तो शरीर में शारीरिक जो कार्य है वो भैया ये सभी हैं, क्योंकि ये सभी भैया कार्य करते हैं, ठीक है। अगला है कि शरीर में पाए जाने वाले सुरक्षात्मक भोजन तत्व कौन से हैं, भैया ये सभी हैं, क्योंकि खनिज लवण भी, विटामिन भी, प्रोटीन भी, सही उत्तर डी हो जाएगा। उपयुक्त में से सभी। ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य पदार्थ कौन से हैं, तो ऊर्जा उत्पन्न करने वाले या फिर, ठीक है, ठीक है, ऊर्जा उत्पन्न करने वाले की बात हो रही है, ठीक है, तो ऊर्जा ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य पदार्थ हैं, वसा भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है, प्रोटीन भी है, इसलिए सही उत्तर उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। शरीर में तंतुओं का निर्माण करने वाले पौष्टिक तत्व कौन से हैं, खनिज लवण भी है, प्रोटीन भी, जल भी, ये सभी हमारे शरीर में तंतुओं का निर्माण करते हैं, इसलिए सही उत्तर डी, डी नंबर हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी, इनमें से सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि व्यवहारिक पोषण कार्यक्रम की स्थापना किस वर्ष हुई थी, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो सही उत्तर इसका ए नंबर हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है कि भैया पोषण मनुष्य में उस, ठीक है, एवं उसके बीच का संबंध एवं इसमें, ठीक है, पोषण मनुष्य एवं उसके बीच का संबंध है एवं इसमें शारीरिक, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक तथा जैविकीय पहलू भी सम्मिलित होती हैं, ये कथन किसका है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, यू डी किन का है। तो आगे जितने भी प्रश्न आपको दिए जाएंगे उसके सामने उसका उत्तर लिखा है, जैसे कि ये प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं निर्मित कर लेते हैं, ठीक है, तो ए नंबर वनस्पतियाँ, ठीक है, ये नंबर लिखा नहीं, तो इस समय मतलब कि आगे जितने भी प्रश्न आएंगे उसके उत्तर उसके सामने लिखे होंगे, तो आपको ये देख लेना है, ठीक है। अब हम आते हैं और मतलब कि ये फर्स्ट यूनिट से जुड़े क्वेश्चन थे, अब सेकेंड यूनिट देख लेते हैं यहीं पर, ओके। तो डियर स्टूडेंट, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन है, मैंने आपको चार, मैंने आपको बता रखा चार यूनिट से जुड़े सारे क्वेश्चन इसमें मैंने इंक्लूड कर दिए हैं, जो कि आपकी परीक्षा में इसी चारों यूनिट से जुड़े ही क्वेश्चन आते हैं, अलग से कोई नहीं आएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे, लगभग लगभग यहीं से आएगा। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर लगभग लगभग उसके सामने लिखा है, जिन भी प्रश्नों का उत्तर नहीं लिखा है, ठीक है, उसको मैंने हमारी पिछली वीडियो में आप जाके देख सकते हैं, अगर नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है, तो ये जो पूरी की पूरी पीडीएफ है चारों यूनिट की, ये मैंने एक में कन्वर्ट कर लिया है, इसको मैं Telegram whatsapp पे प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, यानी कि whatsapp पे Telegram पे हम डाल देंगे। और आपको करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram whatsapp का लिंक है, उस पर ज्वाइन हो जाइएगा और वहाँ पर हमें मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें food nutrition की पीडीएफ दे दीजिए महासंग्राम वाली, हम आपको ये पीडीएफ तुरंत उठा के दे देंगे। और साथ साथ में हमारे पास एक और भी पीडीएफ है जो कि आठ सौ question answer की पूरी की पूरी पीडीएफ है, उसको भी मैं आपको सभी को दे दूंगा। लगभग लगभग उसी में से सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में फंस जाएंगे, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना है, पूरी पूरी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, Telegram और whatsapp पे। जो छात्र यहाँ तक वीडियो देखे हैं और जो मैसेज करेंगे उन्हीं को मिलेगी, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्योंकि कोई भी वीडियो लास्ट तक देखता नहीं है, तो जो लास्ट तक नहीं देखता है वो आधी अधूरी जानकारी लेकर चला जाता है और वो परीक्षा में असफल रह जाता है, ठीक है। तो जो छात्र यहाँ तक वीडियो देखें, मैं गारंटी लेता हूँ परीक्षा में ज़रूर सफल होंगे, ध्यान रखेंगे। और परीक्षा में पास होने की एक हम आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं और टिप्स जो कि मैंने आपको बताया था कि हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो ध्यान से सुन लीजिए।
आपकी जानकारी के लिए बता दें, जैसे कि मान लीजिए आपका सौ नंबर का पेपर होगा, ठीक है, तो सौ नंबर के पेपर में इस तरह का जो क्वेश्चन होगा, जैसे कि ये क्वेश्चन है, ठीक है, उसमें लिखा है कि कार्बोहाइड्रेट प्राप्त का साधन कौन सा है, ठीक है, तो आपको इसमें लास्ट वाला उपयुक्त में से सभी, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन जिसमें लास्ट में सभी लिखा, करीब करीब आपकी परीक्षा में तीस से पैंतीस क्वेश्चन ऐसे आएंगे, ठीक है, जिसमें लास्ट में लिखा होगा उपयुक्त में से सभी, ठीक है, ठीक है, ओके। और आपको करना क्या है, जिस भी प्रश्न का उत्तर मालूम है, थोड़े बहुत क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका उत्तर तो आपको मालूम होगा, उनका तो आप अपने हिसाब से दे लीजिएगा उत्तर, ठीक है। उसके बाद जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा उसको आप लोगों को करना ये है, जिन क्वेश्चनों के लास्ट में उपरोक्त में से सभी, इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, ये वाला ऑप्शन दिया गया है, वही आपको सिलेक्ट करना है। ये बहुत ही बेहतरीन और बेस्ट ट्रिक्स है और टिप्स है जो कि एग्जाम में आपको सफल बनाएगी, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना है, ये ट्रिक्स और टिप्स आपको अपना के जाना है और सारे प्रश्नों के उत्तर देकर आना है, कोई भी माइनस मार्किंग नहीं है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। और थोड़ा फास्ट उत्तर दीजिएगा, वरना आप बाद में बोलेंगे कि सर टाइम हो गया था और टाइम ओवर हो गया था, हम सारे क्वेश्चनों का उत्तर दे नहीं पाए, तो थोड़ा फास्ट करिएगा, ठीक है। टिक करना होता है बस, वहाँ पर जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो आपको सारी जानकारी वहाँ पर बता दी जाएगी, ठीक है। फिलहाल कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, जय हिंद।